लास्ट वीडियो में हमने देखा how attribution model works इस वीडियो में हम देखेगे fundamentals of Google Tech Manager Google Tech Manager एक टूल से जो Google के द्वारा provide किया जाता है हम इससे क्या कर सकते इसको कैसे setup किया जाता है वो सबी चीज़े हम पहले understanding के clear कर लेते हैं फिर हम इसको practically देखेगे कि कैसे Google Tech Manager को setup किया जाता है basically हमारी जो website बनती है वो उसका जो designing होता है वो बहुत सारे tags को मिला जुगला के बनता है जो HTML के tags होते है तो हम वो tags को Google के tools के जरीए कैसे manage कर सकते वो क्यू करना जरूर है इससे क्या फाइदा होगा वो सारी चीज़े आगे आपको समझने को मिलेगी Google ने 2012 के अंदर एक और tool launch किया जैसको नाम दिया Google Tag Manager जिसे analytics वैसे sufficient था कि सारे tracking और वगेरा करने के लिए पर Google ने जो multiple tags services provide करता है जैसे कि remarketing के लिए होता है या फिर कहीं पर analytics को integrate करने के लिए या फिर बहुत सारी ऐसी जगहा पर webmaster को integrate करने के लिए एक page provide करता है तो हमें बहुत सारे ऐसे कि services से related tags होते हैं जिनको अलग-अलग जगहा पर use करना पड़ता है और plus बहुत सारे HTML के भी extra tags को manage करने के लिए एक tool specific provide किया जगया जिसका नाम दिया गया Google Tag Manager तो आईए Google Tag Manager की बारे में detail में देखते है Google Tag Manager एक free tool है जो आपको easy तरीके से marketing करने की facility provide करेगा जैसे कि कि आप easily किसी भी नई text को add कर सकते हो update कर सकते हो website पर without technical knowledge and other things कि आपको website के pages पर नहीं जाना फिल भी आप Google Tag Manager की मदल से यह सारी facility कर सकते हो वो बहुत सारी other चीज़े भी include कर सकता है जैसे कि tracking कर सकता है आपके site के analytics को track कर सकता है अपके लिए remarketing text को promote add कर वा सकता है इन बहुत सारी ऐसे चीज़े जो आप Google Tag Manager के जरी फ्री कर सकते हो आपको just थोड़ी बहुत clicks करनी है थोड़ी बहुत detail fill up करनी है tag जिसको हम कहते है tag फिर triggers and variables text का मतलब होता है कि snippets of code added to a page जैसे हमारे जो भी हम web page बनातों वो web page के अंदर बहुत सारा code available होता है जिसमें से छोटा सा JavaScript का code या फिर ऐसा tag का code जो हमारे web page पे available होता है उसको tag कहा सकता है trigger किसको कहता है trigger का मतलब कि define when and where tags are executed यानि trigger का basic मतलब होता है कि कुछ execute होना वो track करेगा कि आप जिस भी tag को implement करना चाहते हो वो कब और कहां पर execute होगा जिसके सारे page पे होगा या फिर कुछ चुनिंदा pages पे ही होगा तो उसको trigger के जरिए यह track किया जाता है variables का मतलब क्या होता है variables used to receive and store the information to be used by the tags and triggers यानि जो tags जैसे हम नई tags बनाएगे हम उसको execute करेगे और triggers उसको track करेगा कि उसको कहां पर और कब execute करना है तो यह सारी information को store करने का receive करने का जो काम करेगा वो variable करेगा चलो आई हम Google Tag Manager के बारे में थोड़ा depth में समझते कि Google Tag Manager जब नहीं था तब क्या problem होते थे कि before Google Tag Manager the JavaScript on your website or mobile app had to be hard coded यानि वो normal basic coding के अंदर होते थे other words में अगर हम बात करें तो हमें हमारी development team को force करना परता था कि अगर हमें छोटा सा भी changes करना है तो हमें हमारे team को force करना परता था कि वो changes या फिर वो tracking हमारे लिए करें जो हमारे हाथ में नहीं था यानि वो changes हम नहीं कर पाते थे बट Google Tag Manager की मदद से क्या हुआ और after the Google Tag Manager now Google Tag Manager gives you a friendly user interface that walks you thought of the creating text step by step यानि जो भी आप एक छोटा सा code है जो आपके page पर add करना चाहते हो वो tag manager के जरी आप step by step create कर सकते हो और अगर आप उसे start करना चाहते हो तो you can add the custom generated tracking code also called the container tag जो हम container tag और custom generated tracking code के जरीए यह चीज़े हम कर सकते हैं जो हमारे website और mobile application दोनों पर हम कर सकते हैं जो before Google Tag Manager थोड़ा था जो हमारे developer से बात करनी पड़ते थी वो changes वो करते थी but now हमारे लिए लिए चीज़ी हो गई कि वो चीज़े हम खुद भी manage कर सकते तो afterwards Google Tag Manager allows anyone with the appropriate user permission जिस बंदे के पास adding और change करने की proper permission है और जो बंदे को हमने debug करने की permission दी है जो हमारे text को debug कर सकता है हमारी website पे वो यह सारे necessary changes भी कर सकता है तो इसके लिए जरूरी निक हमें हमारे developer के पास जाना यह चोड़े चोड़े changes के लिए और एक और जरूरी चीज़ नहीं है कि बहुत सारे लोगों को confusion होती है कि Google Tag Manager और Google Analytics दोनों सेम चीज़े और या फिर दोनों completely separate है मैं आपका misconception दूर करना चाहूंगा कि Google Tag Manager और Google Analytics दोनों separate टूल है कि दोनों जरूरी नहीं कि दूसरे पर fully dependent है और तभी काम करें तोनों separate टूल है you can use a Google Analytics जैसे कि हम Google Analytics को हमारी website पे यूज कर सकते हैं उसी तरीके से हम Google Tag Manager को अलग तरीके से हमारी website पे यूज कर सकते हैं ऐसा जरूरी नहीं कि दोनों एक दूसरे पर डिपेंडर हैं However एक चीज़ कही जाती है फिर भी कि Google loves Google यानि Google की product है तो Google loves Google यानि कि दो product अगर Google दिये तो कही ना कहीं वो दोनों मिल जूल के साथ में performance देने के लिए यानि हमें surprise नहीं होना चाहिए कि अगर वो दोनों product साथ में काम कर भी सकती है अफिर वो support करें क्योंकि दोनों Google की product है Google अपनी सब product को एक दुसरे से link up करके convenience provide करें का तो definitely हम उनको साथ में use कर सकते हैं बट ऐसा dependency नहीं है कि दोनों को साथ में ही use करना है तो आपके mind वे अगर कोई ऐसी गलत thought है तो उसको आप निकाल सकते हो कि dependent है यानि कि दोनों independently work कर रहें बट dependent नहीं है कि एक use करो तो दूसरी कंपल सरी यूज करनी पड़ेगी अगर मैं आपको एक example लेकर बताओ तो Google Tag Manager actually में काम क्या करता है जैसे कि let's say that you need to track a resource downloading on your website यानि अगर मुझे मेरी website है उस पर downloading track करना है कि कितनी PDF download होती है Docs download यह तो और Excel है यह एक्सल की file download होती है तो उसको track करने के लिए में क्या करूंगा तो for tracking purpose it's important to know two things सबसे पहले हमें दो चीज़ जाननी पड़ेगी कि how many people download the file यानि कितने लोगों ने file को download किया और what page was the user on when it was downloaded user concept page पे था जब वो downloading चल रहा था तो यह हम कैसे कर सकते है तो in this case Google Tag Manager allows us allows you to easily set up a click trigger यानि हमें click trigger set कर सकते है जो particular click पे ही fire होगी and google analytics tag to see what and where resource are being downloaded without needing to any additional coding to your site यानि हमें कोई additional code हमारी site पे add नहीं करना है जैसे click trigger set करनी है Google Analytics के through हम यह easily track कर सकते कि कहां पर और कौन से चीज़ पर click हुई है जो click trigger के जरीए आपको information मिलेगे तो यह दूनों अगर हम properly integrate करें तो हमें कोई additional code हमारी website पे डालने की ज़रूत नहीं है हमें तूरंद पता चल जाएगा कि कि तरीके से कितने लोगों ने कौन से फाइल डाउनलोड करने के लिए गया चाहिए और वह कौन से page पर तो रिजन स्वाइट से Google Tag Manager is special यानि यह special tools क्यों है एक तो सबसे पहले यह free service provide कर रहा है do it by yourself हम खुद इसको integrate करके सब चीज हम खुद कर रहा है जिस चीज के लिए हमें किसे पर depend रहना पड़ता था वह नहीं है अभी हम खुद कर सकते forget about the limitation है कोई limitation है हम infinitely extend करके इसको use कर सकते cool feature with Google Analytics Google Analytics के साथ मिलते मिलके यह बहुत यह अच्छे features provide कर रहे easy to track more things नहीं बहुत सारी चीज हम आसा निचे track कर सकते and lots more things will come and there बहुत सारी चीज है और बहुत सारी in future में इसके साथ आ सकते है जो हम use कर सकते जिस तरीके से Google Tag Manager एक special tools की category में आता है आई हम देखते कि इसको setup करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा हमें सबसे पहले Google Tag Manager link www.google.com आप Tag Manager.google करके Google में लिखोगे तो भी आपको link मिलेगी but simple Google Tag Manager भी अगर आप Google पर लिखोगे तो भी आपको first link मिलेगी तो यह link है www.google.com slash analytics slash tag manager में आप जाओगे तो आपको एक ऐसी screen मिलेगी जैसे मैंने image रखी हुई यहां पर वहां पर आपको first जब यहां पर आप पहुझाओ तो second आपको क्या करना है यहां पर जो एक button दिया गाए जिसको लिखा है shine up for free यहां आप free में यहां से shine up कर सकते हो जब आप यहां पर click करोगे तो आपको एक Gmail का जैसे login पूछा जाता है वैसे Gmail का login पूछेगा आप existing अपने email id और password को enter करोगे तो आप enter हो जाओगे अंदर और यह आपका पूरा account setup बन जाएगा और फिर आपको Google Tag Manager के अंदर further activity को प्रोसेड करना है यह मैंने आप लिखाए के enter your Gmail account details for login and you will be seen below pages यानि हमें यह नीचे के account वाला page मिल जाएगा फिर हमें further website integration के लिए जाना है कि कि सरीगे सम्ट website blog को हमारे Google Tag Manager के साथ integrate कर सकते हैं इस वीडियो माम ने देखा fundamentals of Google Tag Manager नेक्स्ट वीडियो माम देखेगे practical of Google Tag Manager